बहुत समय पहले की बात है। जादुई जंगल की सच्चाई नाम की कहानी है। बहुत मज़ा आएगा, बहुत अच्छी कहानी है। बहुत समय पहले की बात है, एक गाँव था जिसका नाम था शिवपुर। यह गाँव चारों तरफ़ पहाड़ों और जंगलों से घिरा हुआ था। लोग कहते थे कि शिवपुर के पास जंगल साधारण नहीं था। ऐसा लोग कहते थे कि शिवपुर के पास जंगल साधारण नहीं था, बल्कि जादुई था। गाँव के बड़े बुज़ुर्ग बताते थे कि जो भी उस जंगल में गया, कभी लौटकर नहीं आया। लेकिन इस जंगल के बारे में एक और बात मशहूर थी। वहाँ रहस्यमयी खजाना छिपा था, जिसे पाने वाला अमर हो जाएगा। अब गाँव में एक लड़का था जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन हमेशा साहसी और जिज्ञासु था। उसने बचपन से ही जादुई जंगल के बारे में कहानियाँ सुनी थी और उसका सपना था उस खजाने को ढूंढना। लेकिन उसके माता पिता हमेशा उसे मना करते थे। एक दिन अर्जुन ने ठान लिया कि वह जंगल की सच्चाई के को जाने बिना नहीं रहेगा। क्या अर्जुन उस खतरनाक जंगल में प्रवेश करेगा? क्या वह जंगल की कहानियों में छिपे सच को खोज पाएगा? अर्जुन ने गाँव के सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति बाबा से बात की। बाबा ने उसे चेतावनी दी, उस जंगल में जाना आसान नहीं है। वहाँ सिर्फ़ तुम्हारी ताकत नहीं, बल्कि तुम्हारी समझ और सच्चाई की परीक्षा होगी। अर्जुन ने बाबा की बात सुनी और निश्चय किया कि वह पूरी तैयारी से जाएगा। उसने अपने साथ एक पानी की बोतल, एक मशाल और एक पुराना नक्शा लिया, जो उसके दादाजी ने कभी जंगल से लाए थे। क्या अर्जुन की ये तैयारी उसे जंगल में सुरक्षित रख पाएगी? और ये पुराना नक्शा किस दिशा में ले जाएगा? अर्जुन ने रात के समय जंगल की ओर कदम बढ़ाया। जब उसने जंगल में प्रवेश किया तो वहाँ की हवा और वातावरण अलग ही महसूस हुआ। चारों तरफ़ अजीब सी आवाज़ें और अंधकार था। थोड़ी देर बाद अर्जुन ने महसूस किया कि वह किसी अजीब शक्ति से घिरा हुआ है। अचानक उसके सामने एक जादुई दरवाज़ा प्रकट हुआ। दरवाजे पर लिखा था, सच के साथ चलो, झूठ के साथ मत फिसलो।
अर्जुन थोड़ा डर गया, लेकिन उसने फिर उसने साहस जुटाया और दरवाज़ा खोल दिया। अंदर एक विशाल कक्ष था, एक विशाल कमरा था मतलब, जिसमें तीन रास्ते थे। पहले रास्ते पर लिखा था संपत्ति का मार्ग, दूसरे पर लिखा था ज्ञान का मार्ग और तीसरे पर लिखा था परिवार का मार्ग। अब अर्जुन किस मार्ग को चुनेगा? क्या वह संपत्ति की ओर जाएगा, ज्ञान की ओर जाएगा या फिर अपने परिवार के प्यार की ओर? अब अर्जुन ने बहुत सोचा और अंततः ज्ञान का मार्ग चुना। जैसे ही वह इस मार्ग पर चला, रास्ता कठिन होता गया। यहाँ कई प्रलोभन थे, सुंदर महल, सोने की दीवारें और अनगिनत खजाने बिखरे पड़े थे। लेकिन अर्जुन ने अपने मन को स्थिर रखा और सोचा, मुझे अपने लक्ष्य से नहीं भटकना चाहिए। आगे बढ़ते बढ़ते वह पुराने साधु के पास पहुँचा। साधु ने मुस्कुराते हुए कहा, तुमने सही मार्ग चुना है, लेकिन तुम्हारी परीक्षा अभी बाकी है। साधु ने अर्जुन से तीन सवाल पूछे। सबसे बड़ा धन क्या है? सबसे कठिन काम क्या है? और तीसरा पूछा उन्होंने कि जीवन का असली अर्थ क्या है? अब क्या अर्जुन इन सवालों का सही उत्तर दे पाएगा? अगर नहीं तो क्या होगा? अर्जुन ने सोचा, पहले सवाल का उत्तर दिया, सबसे बड़ा धन ज्ञान है, क्योंकि धन खत्म हो सकता है लेकिन ज्ञान कभी नहीं जाता। साधु ने सिर हिलाकर संतुष्टि जताई। अर्जुन ने दूसरे सवाल पर ध्यान दिया और बोला, सबसे कठिन काम है अपने मन को नियंत्रण में रखना। साधु फिर मुस्कुराया। तीसरे सवाल के उत्तर के लिए अर्जुन ने गहरी सांस ली और कहा, जीवन का असली अर्थ है दूसरों की भलाई करना और सच्चाई के मार्ग पर चलना। साधु ने अर्जुन की ओर देखा और कहा, तुमने अपनी सभी परीक्षाएँ पास कर ली। अब तुम्हें वह मिलेगा जो तुम वास्तव में खोज रहे थे। साधु ने एक छोटी सी लकड़ी की छड़ी अर्जुन को दी और कहा, यह जादुई छड़ी है, लेकिन इसका उपयोग केवल तभी कर सकते हो जब तुम्हारे इरादे पवित्र और सच्चे हों। अर्जुन को यह जादुई छड़ी मिली, लेकिन क्या वह इसे सही तरीके से उपयोग कर पाएगा? क्या खजाना वास्तव में उसे मिलेगा? अर्जुन ने साधु से विदा ली और गाँव लौट आया।
जब वह गाँव पहुँचा तो उसने देखा कि गाँव में बहुत सारे लोग परेशान थे, क्योंकि गाँव में सूखा पड़ा था और पानी की कमी हो गई थी। अर्जुन ने अपनी जादुई छड़ी को उठाया और सोचा, इसका सही उपयोग क्या होगा। उसने छड़ी को उठाया और गाँव के पास बंजर भूमि पर जल बिखेरा। देखते ही देखते वहाँ पानी की नदियाँ बहने लगी और सूखी ज़मीन हरी भरी हो गई। गाँव के लोग अर्जुन की तारीफ़ करने लगे, लेकिन अर्जुन ने कहा, यह छड़ी केवल साधन है, असली ताकत हमारे इरादों और कर्मों में होती है। अब क्या अर्जुन अब इस जादुई छड़ी का सच्चा मालिक बन गया? क्या यह खजाना वास्तव में उसके लिए था? अर्जुन ने अपनी जादुई छड़ी को फिर कभी उपयोग नहीं किया, क्योंकि उसने समझ लिया कि असली खजाना कोई सोने या चांदी का ढेर नहीं है, बल्कि ज्ञान, सच्चाई और सेवा की भावना है। वह जंगल के खजाने का असली मालिक था, लेकिन यह खजाना उसकी समझ और सच्चे इरादों में था। अब कहानी का संदेश यह था कि असली खजाना भौतिक वस्तुओं में नहीं, बल्कि अपने कर्मों और विचारों में होता है। तो आपको ये कहानी कैसी लगी, आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ और आप हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.